नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। गोपालगंज से एक बहुत ही दर्दनाक घटना सामने आई थी। खबर थी कि ठेकेदार को चीफ इंजीनियर के आवास पर जिंदा जला दिया गया। अब इस मामले में सियासत जोर पकड़ रही है। तेजस्वी यादव जो कि बिहार में नेता प्रतिपक्ष हैं, वो इस मुद्दे को ज़बरदस्त तरीके से भुनाने की कोशिश कर रहे हैं। विपक्ष की तरफ से इस मुद्दे पर राजनीति की जा रही है। तेजस्वी यादव ने अपने Twitter पर बैक टू बैक तीन चार ट्वीट किए हैं और बिहार सरकार को घेरा है। इसके साथ ही साथ उन्होंने बताया है कि बिहार अब आपके लिए सेफ नहीं है। तेजस्वी यादव का Twitter पेज आप देख रहे हैं। देखिए, तेजस्वी यादव ने पहला ट्वीट किया और उन्होंने लिखा कि गोपालगंज में एक अभियंता देव ने अपने ही घर में पंद्रह लाख रुपए घूस चढ़ावा नहीं देने पर किरासन तेल छिड़क कर ठेकेदार को आग लगा दिया और सुशासन की बलि चढ़ा दी। कोई और राज्य होता तो पूरे सूबे और सरकार और प्रशासन में आग लग गई होती, चौतरफा हाहाकार मच जाता, जंगलराज के अफसाने सुनाए जाते। ये तेजस्वी यादव का पहला ट्वीट था जो उन्होंने गोपालगंज के मुद्दे पे किया था। दूसरा ट्वीट भी आपके सामने आपके स्क्रीन पर लिखते हैं कि बिहार के कथित सुशासन में हर अपराध, हर कुकर्म डंके की चोट पर होता है। हर रंगदारी, हर घूस की हिस्सेदारी सत्तारूढ़ दलों के कुकर्मी नेताओं के जेब में ठूंसा जाता है, तो हड़कंप क्यों मचता। वसूली, कमीशन खोरी व घूस का चढ़ावा आरसीपी टैक्स के नाम पर जदयू भाजपा के शैतानी जोड़ी के हवाले। तो तेजस्वी यादव ने साफ तौर पर भाजपा और जदयू दोनों को लपेटा है और आरसीपी टैक्स का इसको नाम दे रहे हैं। तीसरा ट्वीट आपके स्क्रीन पर है। तेजस्वी यादव ने लिखा है कि बिहार में आवाज उठाओगे तो ऐसे ही जिंदा जल जाओगे, साथ आओगे तो पाप की लंका में जी भर के कमाओगे, नेताओं की गाड़ियों में अनुकंपा के सिंघम अफसर जाएंगे और नौकरियों का खून चूसकर सुशासनी नेताओं को चढ़ाएंगे। बंदरबाट, घूस, कमीशन की छूट मची है, जनादेश चोरी के दीमक लूट रहे हैं। तो तेजस्वी यादव ने बैक टू बैक तीन ट्वीट किए हैं और उन्होंने Twitter पर सीधे तौर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार के ऊपर उंगली उठाई है। आपको बता दें कि गोपालगंज के मामले में उन्होंने ट्वीट करते हुए ये बातें कही हैं। गोपालगंज में एक ठेकेदार को जिंदा जलाने का मामला सामने आया था। आरोप चीफ इंजीनियर के ऊपर लगा था। कहा जा रहा था कि रिश्वत के पैसे मांगे जा रहे थे और इसी पैसे को लेकर के विवाद था, पैसे नहीं दिए गए तो ठेकेदार को जिंदा जला दिया गया। अब तेजस्वी यादव ने मोर्चा खोल लिया है, विपक्ष की भूमिका में है और नीतीश सरकार पर निशाना साध रहे हैं। उन्होंने अपने तीनों ट्वीट्स में ये साफ-साफ कहा है कि अगर इस यहाँ पे आवाज़ उठाएंगे तो दबा दिए जाएंगे। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव का ये ट्वीट काफ़ी गंभीर है। देखने वाली बात होगी कि सत्ता पक्ष की ओर से क्या जवाब आता है। आप LiveCities के साथ बने रहिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, Facebook पेज लाइक करिए और खबरों के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएं। धन्यवाद।